Hello everyone, welcome to our channel. Guys, यहाँ पर आज हम बात करेंगे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस नोटिफिकेशन का। गाइज, यहाँ पर आपको मेंशन किया गया है needs the for the experienced engineering professional civil. ध्यान रखिएगा, सिविल के लिए है यहाँ पे वैकेंसी फिक्स टर्म बेसिस पे। पहला इंजीनियर और सुपरवाइजर, दो टाइप के पोस्ट है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट रखा गया है यहाँ पे 32। मिनिमम एक्सपीरियंस यहाँ पे इंजीनियर्स के लिए 3 और सुपरवाइजर के लिए 2 इयर्स का रखा गया है। अपर एज लिमिट रखी गई है 45 इयर्स। इंजीनियर्स की सैलरी होगी forty eight, seventy eight thousand और जितने भी सुपरवाइजर पोस्ट होंगे सुपरवाइजर के लिए यहाँ पे 43,550 रुपीज रहेगा पर मंथ। इसके अलावा 2 इयर्स तक का आपका प्रोजेक्ट की कंप्लीशन तक आपका यहाँ पर टोटल ये जॉब की एश्योरेंस रहेगी। यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज ब्रेकअप दिया हुआ है पोस्ट का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है यहाँ पे job description, educational qualification full years bachelor degree होना चाहिए CivilEngineering में। इसके अलावा टेक्नोलॉजी भी होना चाहिए या फिर 5 ईयर का इंटीग्रेटेड मास्टर कोर्स किसी के पास है तो भी अप्लीकेबल है, डुअल डिग्री प्रोग्राम है तो भी अप्लीकेबल है। इसके अलावा 3 इयर्स का पोस्ट एक्सपीरियंस यहाँ पर रिक्वायर्ड होगा। नेक्स्ट आता है 3 इयर्स का सुपरवाइजर के लिए 3 इयर्स का full time diploma in CivilEngineering, साथ ही साथ 60% मार्क्स रिक्वायर्ड है और 2 इयर्स का पोस्ट क्वालिफिकेशन होना चाहिए। एक्सपीरियंस जो है आपका कंक्रीट स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चरल फैब्रिकेशन, इन सभी चीजों में रिक्वायर्ड होगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है एज लिमिट। ध्यान रखेंगे age limit, upper age limit रखा गया है यहाँ पे 45 इयर्स, काउंटिंग होगी आपका थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर पे, ठीक है। नेक्स्ट आता है यहाँ पे रिलैक्सेशन कैसे प्रोवाइड करेंगे, तो 3 इयर्स ओबीसी को और एससी एसटी को 5 इयर्स का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर आपको इमोलमेंट्स के बारे में बता दिया गया है कि सैलरी आपकी जो रहेगी इंजीनियर्स के लिए 78,000, सुपरवाइजर के लिए 43,550 रुपीज। क्लियर है। यहाँ पे कंडीशंस आपको बताई गई हैं कि किस आधार पर आप अप्लाई करेंगे। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे टोटल अगर आप देखिएगा तो भीम यूपीआई से, ध्यान रखिए भीम यूपीआई से आपको प्रोसेसिंग फी पे करना है जो कि आपका 200 रुपीज लगेगा। यानी कि अगर आप अप्लाई कर रहे हैं किसी भी पोस्ट के लिए तो 200 रुपीज इसका फी लगेगा। क्लियर रहेगा। चलिए अप्लाई कैसे करेंगे, www.phwr.bhel.com पे आप जाकर के डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आप यहाँ पे careers.bhel.in पर भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है यहाँ पे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट क्या क्या है। मैट्रिक का आपका as a proof of date of birth. Next आपका डिग्री डिप्लोमा, कास्ट सर्टिफिकेट अगर अप्लीकेबल है तो, ईडब्ल्यूएस अगर अप्लीकेबल है तो, मेडिकल सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड होगा। नेक्स्ट है जैसे ही आप फॉर्म फिलअप करेंगे आप इस एड्रेस पर एक इन्वेलप में इस फॉर्म को भेजेंगे। Senior deputy general manager HR, BHEL power sector western region, Shri Mohini complex 345 Kingsway Nagpur, ठीक है। ध्यान रखिएगा यहाँ पे आपको एड्रेस दिया है, आप इस एड्रेस पर अपने फॉर्म को कंप्लीटली अटेस्टेड करके, सेल्फ अटेस्टेड करके यहाँ पर सेंड करेंगे, ठीक है। सभी डॉक्यूमेंट्स में आपका सेल्फ अटेस्टेशन होना चाहिए, क्लियर है।
चलिए यहाँ पे आपको कंडीशंस बताई गई है। डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड क्या क्या है इंटरव्यू के टाइम में, टेंथ का सर्टिफिकेट, इसके अलावा आप जितने भी सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं फॉर्म के साथ अटैच किए हैं उन सभी को आपको यहाँ पे प्रेजेंट करना पड़ेगा। क्लियर रहेगा। नेक्स्ट आता है इंपॉर्टेंट डेट्स। तो गाइस ध्यान रखिएगा एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है एट्थ ऑफ नवंबर से। लास्ट डेट रखा गया है यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर, ठीक है, last date twenty first of November. और लास्ट डेट जो आपका नागपुर में जो ऑफिस के बारे में मैंने बताया जहां पे आपको भेजना है, एटलीस्ट नागपुर ऑफिस पे आपका जो एप्लीकेशन है 24 नवंबर तक पहुंच जाना चाहिए। क्लियर रहेगा, 24 नवंबर तक आपका एप्लीकेशन पहुंच जाना चाहिए, ठीक है। एप्लीकेशन पे करने के लिए यहाँ पे क्यूआर कोड दे दिया गया है, आप इस क्यूआर कोड को डायरेक्ट स्कैन करके पेमेंट कर सकते हो। क्लियर। तो गाइस ये था आपका BHEL का भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के लिए एक recruitment notification for the post of engineer and supervisor on fixed term basis. ध्यान रखिएगा फिक्स टर्म बेसिस पर आपका रिक्वायरमेंट नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी किया गया है। तो अगर आप लोगों को यहाँ पर लगता है कि आप लोगों के पास कुछ एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो टू इयर्स के प्रोजेक्ट के लिए। क्लियर रहेगा। जितने भी फ्रेशर हैं, ग्रेजुएट हैं, उनको किसी भी तरीके से यहाँ पे डिप्लोमा होल्डर्स हैं तो थ्री इयर्स का यहाँ पर चाहिए, और जितने भी इंजीनियरिंग वाले हैं, बीई बीटेक वाले हैं, उनको टू इयर्स का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस फैब्रिकेशन में, स्ट्रक्चर में, कंक्रीट स्ट्रक्चर में रिक्वायर्ड होगा। क्लियर रहेगा। तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द हम लोग नेक्स्ट और नए अपडेट के साथ। बने रहिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.